नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम phylum coelenterata की classification के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Coelenterata, phylum coelenterata जो है दोस्तों एनिमल किंगडम के अंतर्गत आता है। तो phylum coelenterata को जनरली तीन क्लास में डिवाइड किया गया है। हमारा जो पहला क्लास वो हाइड्रोजोआ है और दूसरा class- scyphozoa और तीसरा क्लास है एंथोजोआ। तो सबसे पहले हम दोस्तों हाइड्रोजोआ के बारे में देखते हैं। हाइड्रोजोआ के सबसे पहले हम इसका सामान्य कैरेक्टर्स के बारे में देखते हैं। दोस्तों मैंने मेन मेन कैरेक्टर को ही इसमें सेलेक्ट किया है। तो हमारा जो पहला कैरेक्टर जो है वो दोस्तों ये है, both marine and fresh water animal होते हैं, यानी कि ये वो एनिमल है जो मेराइन और फ्रेश वाटर दोनों वाटर में सर्वाइव करते हैं। हमारा दूसरा ऑप्शन है दोस्तों ये है पॉलिप स्टेज is dominant, यानी कि इसमें पॉलिप अवस्था डोमिनेंट अवस्था होती है। तो ये इसका जो तीसरा कैरेक्टर है दोस्तों ये है गोनाड्स को लेके। तो गोनाड्स जो इनका होता है वो एक्टोडर्मल लेयर का बना होता है, यानी कि एक्टोडर्म लेयर से इनके गोनाड का ओरिजिन होता है। और हमारे ये जो चौथा ऑप्शन है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है हाइड्रोजोआ क्लास का, ये पॉलीमॉर्फिज्म को शो करते हैं, यानी कि यह क्लास एक रूप में ना रह के यह कई रूपों में पाया जाता है। तो जनरली पॉलीमॉर्फिज्म जो है दोस्तों डाइमॉर्फिज्म, ट्राइमॉर्फिज्म और पॉलीमॉर्फिज्म इन रूपों में ये पाया जाता है। मैं कोशिश करूंगा कि पॉलीमॉर्फिज्म का एक अलग से वीडियो बनाने की। इसका एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। एग्जाम्पल में इसका हम पहला एग्जाम्पल ले हैं हाइड्रा का। तो हाइड्रा जो है वो ओनली फ्रेश वाटर एनिमल होते हैं। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोजोआ या पूरे coelenterata phylum में हाइड्रा ही एक प्राणी है जो फ्रेश वाटर एनिमल है। नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल है दोस्तों ओबेलिया। ओबेलिया को सीफर भी कहा जाता है। ये प्लांट लाइक स्ट्रक्चर को शो करता है। अगला इसका एग्जाम्पल है दोस्तों वेलिला। तो और इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल है फाइसेलिया। तो फाइसेलिया को पुर्तगीज मैन ऑफ वार भी कहते हैं। तो यहाँ फाइसेलिया को लेकर कई कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन भी पूछा गया है दोस्तों। यह एक न्यूरोटॉक्सिन हार्मोन्स रिलीज करता है, सॉरी न्यूरोटॉक्सिन रिलीज करता है जो कि कोबरा के वेनम के समान होता है। इसका अगला एग्जाम्पल जो है वो मिलीपेरा है दोस्तों, जो कि इसे स्टिंगिंग कोरल या फायर कोरल भी कहते हैं। तो हाइड्रोजोआ क्लास में एक ऑर्डर है दोस्तों हाइड्रोकोरेलिना, जिसके अंतर्गत ये मिलीपेरा आता है। और ये हाइड्रोकोरेलिना जो ऑर्डर है ये इकलौता ऑर्डर है जो कोरल का फॉर्मेशन करते हैं। हमारा अगला क्लास है दोस्तों स्काइफोजोआ।
हमारा अगला क्लास है दोस्तों स्काइफोजोआ। इसका जो कैरेक्टर है पहला यह है मेनली मेराइन एनिमल होते हैं, यानी कि ये सिर्फ समुद्रों में पाया जाता है। दूसरा इसका कैरेक्टर है कि इसका जो ये मेड्यूसा अवस्था को डोमिनेंट होती है, यानी कि इसमें मेड्यूसा अवस्था ही पाया जाता है, इसमें पॉलिप अवस्था नहीं होती है। इसका जो तीसरा और अंतिम जो कैरेक्टर है दोस्तों, इसका गोनाड जो होता है वो एंडोडर्मल लेयर का बना होता है। इसका एग्जाम्पल देखें तो इसका एग्जाम्पल में हमने लिया है ऑरेलिया, जिसको मून जेली या फिर जेलीफिश भी कहते हैं। इसका अगला एग्जाम्पल है राजोस्टोम। इस प्रकार से अगर देखा जाए तो स्काइफोजोआ जो होती है एक प्रकार से जेलीफिश इसको कहा जाता है। हमारा अगला क्लास है दोस्तों एंथोजोआ। class anthozoa का कैरेक्टर देखें, सामान्य कैरेक्टर तो ये भी मेनली मेराइन होते हैं, यानी कि समुद्री प्राणी होते हैं। इसमें जो है पॉलिप अवस्था को ये डोमिनेंट होती है, यानी कि इसमें पॉलिप अवस्था ही पाया जाता है। और इसका गोनाड भी एक एंडोडर्मल लेयर से विकसित होता है। इसका जो गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी होती है, यानी कि सिलेंट्रॉन जो होती है वो कई कंपार्टमेंट में डिवाइड होती है, जिसे हम मेजेंट्री कहते हैं या फिर सेप्टा कहते हैं। तो ये एक प्रमुख इसका कैरेक्टर है दोस्तों एंथोजोआ का, जिसमें मेजेंट्रीज पाया जाता है। साथ ही साथ इस क्लास को कोरल भी कहते हैं, यानी कि जितने भी प्राणी आते हैं वो सभी कोरल का फॉर्मेशन करते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए लिया जाए तो गोर्गोनिया, पेनिटुला और ट्यूबिपेरा इसका एग्जाम्पल है। class anthozoa को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है दोस्तों। हमारा पहला जो सब क्लास है वो ऑक्टोकोरेलिया है और दूसरा जो क्लास है वो दूसरा सब क्लास है वो हेक्साकोरेलिया है। तो पहले हम ऑक्टोकोरेलिया के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो इसका जो पहला जो कैरेक्टर है दोस्तों, इसके नाम पे ही बेस्ड है, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है ऑक्टो और कोरेलिया, यानी कि ऑक्टो का मतलब होता है 8, यानी कि 8। इसका जो पहला ही कैरेक्टर है दोस्तों, इसमें कहा गया है कि इसमें 8 टेंटिकल्स पाए जाते हैं और साथ ही साथ इसका जो गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी है वो 8 कंपार्टमेंट में या 8 मेजेंट्रीज के द्वारा डिवाइड होते हैं, 8 कंपार्टमेंट में डिवाइड होते हैं। इसका अगला कैरेक्टर है दोस्तों, ये जो होता है मोस्टली कॉलोनियल होते हैं और साथ ही साथ इसमें इंटरनल स्केलेटन भी पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो हमारा पहला एग्जाम्पल है पेनेटुला। जो पेनेटुला को सामान्यतः सी पेन भी कहते हैं और साथ ही साथ इसको सी फेदर के नाम से भी जाना जाता है। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों गार्गोनिया। तो गार्गोनिया को सी फैन या हॉर्नी कोरल भी कहते हैं। साथ ही साथ गार्गोनिया को रेड कोरल भी कहा जाता है। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों ट्यूबिपोरा। तो ट्यूबिपोरा को ऑर्गन पाइप कोरल भी कहते हैं। इस प्रकार से अगर देखा जाए दोस्तों, इसके जो एग्जाम्पल्स हैं और इसके जो उपनाम है, इनके जो अदर नेम है, इसके आधार पे बहुत सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
देख सकते हैं पेनेटुला, गार्गोनिया और टिफोरा को कौन कौन से और डिफरेंट नामों से जाना जाता है, क्योंकि इनके नामों से के आधार पे ही इसमें कई तरह के क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। हमारा जो अगला सब क्लास है दोस्तों वो है हेक्साकोरेलिया। तो हेक्साकोरेलिया का सामान्य कैरेक्टर की बात करें तो हेक्साकोरेलिया यानी कि इसके नाम के आधार पे ही इसको भी सब क्लास में डिवाइड किया गया है। तो हेक्सा का मतलब होता है 6। तो हमारा जो पहला जो कैरेक्टर है इसमें जो टेंटिकल्स पाया जाता है लगभग 205 से 6 की संख्या में पाया जाता है। और ये जो एनिमल है वह सॉलिटरी या फिर कॉलोनियल होते हैं विथ एक्सटर्नल स्केलेटन। इसका एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। तो एग्जाम्पल्स में एडम्सिया, इसी को मैट्रेडियम या फिर सी एनिमल भी कहते हैं। ये जो एनिमल होता है दोस्तों ये सिम्बायोसिस शो करता है हर्मिट क्रैब के साथ। तो क्लास जो एंथोजोआ है दोस्तों ये कोरल के नाम से फेमस है। तो इस प्रकार दोस्तों मैंने Phylum coelenterata का सिर्फ क्लास के आधार पर ही इसको क्लासिफाइड किया है, मैंने ऑर्डर्स को इसमें नहीं लिया है। जो कि इम्पोर्टेंट जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं मैंने उतने को ही कवर करने की कोशिश किया है। तो आज का क्लास, आज का टॉपिक यहीं पर समाप्त करते हैं दोस्तों। मेरा जो अगला टॉपिक जो होगा वो Phylum coelenterata से ही होगा। मैं अगला जो टॉपिक होगा वो corals से रिलेटेड मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।